नमस्कार विद्यार्थियों, आज बीए भाग द्वितीय वर्ष का अगला टॉपिक है यूनिट सेकंड का अंतिम टॉपिक है विश्व व्यापार संगठन WTO। इस से सब परिचित हैं और सामान्यतया इसके बारे में ज़्यादा बड़ा प्रश्न ना पूछ के टिप्पणी पूछ ली जाती है कि विश्व व्यापार संगठन क्या है, कब इसकी स्थापना हुई है और इसके मूल उद्देश्य क्या है या इनका कार्य क्या है, ये विश्व में किस तरह के व्यापार की स्थिति को नियंत्रित करता है, ये सारी बातें इस वीडियो में हम करेंगे। विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन का ये सबसे पहले प्रस्ताव उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था कि विश्व एक पूरे विश्व स्तर पर एक ऐसा संगठन होना चाहिए जो व्यापार के विश्व विभिन्न राष्ट्रों के मध्य व्यापार के विवादों को निपटारा किया जा सके। तो इसलिए व्यापार एवं प्रशुल्क सामान्य एक समझौता हुआ, या general agreement on trade and tariff, ये ध्यान रखना, G A double T GATT, ये इसकी फुल फॉर्म सामान्यतः बहुत बार पूछी जाती है, गेट क्या है। तो इस तरह का एक संगठन बनाया सबसे पहले, और जो उसका उद्देश्य था कि दो राष्ट्रों के मध्य उत्पन्न जो व्यापार संबंधी विवाद है उनका निपटारा करेगा। इसका मुख्यालय जेनेवा में स्थापित किया गया और इसमें केवल कच्चे माल से जो कच्चा माल और वस्तुओं के निर्मित वस्तुओं को शामिल किया गया था, फार्म प्रोडक्टर और सेवाओं को इसमें शामिल नहीं किया गया था। ये सबसे बड़ी इसकी एक गलती थी इस टेरिफ की यानी या समझौते की। उसके बाद जब ये ज़्यादा इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं रहा तो इसको एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से GATT, general agreement of on trade and tariff को के स्थान पर एक संगठन विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO की स्थापना कर दी गई और गेट के जो नियम थे उनकी जगह नए नियम और सिद्धांत बनाए गए और इसके तहत खाद्य और सेवाओं में विनिवेश को भी बढ़ावा दिया गया। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मेन जो भी उस समय विश्व प्रभावी देश था संयुक्त राज्य अमेरिका था, उनको ऐसा लग रहा था कि ये पता नहीं क्या संगठन किस तरह का होगा इसमें, तो संयुक्त राज्य अमेरिका की ज़्यादा प्रभावशीलता के कारण ये इस पे संगठन पे ज़्यादा प्रभुत्व हुआ और उन्होंने कुछ ऐसे नियम थे जो विकासशील देशों पर ज़बरदस्ती थोपने का प्रयास किया गया। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसके अड़सठ देश सदस्य बन गए और एक निजीकरण प्रतिस्पर्धा के लिए आंतरिक संचार बाजार खोला गया। उन्नीस सौ सत्तानवे के अंत तक रूस और चीन के अतिरिक्त 130 सदस्य तक बन गए। वर्तमान में WTO के एक सौ सैंतालीस क्या अभी उससे भी ज़्यादा है।
यूरुग्वे दौर के अधीन प्रशुल्क और व्यापार समझौतों गेट के सभी सदस्य देशों ने प्रशुल्क में व्यापक कमी करने, मात्रात्मक प्रतिबंधों को समाप्त करने, अन्य अर्थव्यवस्था को विदेशी प्रतियोगिता के सामने खोलने के लिए कई अनेक समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो इस तरह से ये इस विश्व व्यापार संगठन में मुख्य कार्य था। किसी दूसरे किसी देश में आयातित सामान पर विभिन्न देशों से आयातित माल पर तट पर समान दर से लागू होने पर जोर दिया गया। उदाहरण के लिए जर्मनी से अगर मलेशिया एवं भारत दोनों देशों से रेडीमेड वस्त्र का आयात होता है तो दोनों देशों के वस्त्रों पर तट पर तटकर की दर समान होगी। ये कितनी अच्छी बात है। उसके बाद ये एक बॉक्स में दे रखा है कि गेट समझौता क्या है, WTO में कैसे स्थानांतरण हुआ है, जो हमने पीछे बात की उसी से संबंधित है। और WTO की एक शॉर्ट मतलब एक संक्षिप्त रूप से कि WTO एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका कार्य ये निर्धारित करना है कि वस्तुओं और सेवाओं का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, विदेशी निवेश, बौद्धिक संपदा अधिकार इत्यादि निश्चित नियमों के आधार निश्चित नियमों के आधार पर ही निर्धारित हो। WTO संस्था देश के सम, देश में समय समय पर व्यापार नीतियों की समीक्षा करेंगे और इसके मुख्यालय वर्तमान में जिनेवा है। इसके सदस्य राष्ट्रों की संख्या भी आप नेट पर सर्च कर सकते हैं, कुल वर्तमान में क्या संख्या है वो बता सकते हैं। उसके बाद आता है WTO। WTO वही जो हमने पहले ऊपर परिभाषाएं पढ़ी है कि WTO वास्तव में है क्या, कि एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो वस्तुओं और सेवाओं का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में निश्चित करती है। बौद्धिक संपदा अधिकार क्या है उसके बारे में विशेषतः आप नेट में अच्छे से सर्च कर सकते हो। बेसिक तौर पे बौद्धिक संपदा अधिकार से मतलब यह है कि किसी मतलब आपका कोई ऐसा ज्ञान है, नॉलेज है किसी देश का, ऐसी एक कोई जो पेटेंट से सही ऐसा समझ सकते हैं, यहाँ जो उसका है उन अधिकारों की रक्षा करेगी। पेटेंट से मतलब है कि कोई आपने ऐसी खोज की है या ऐसा कोई आपका प्रोडक्ट है जिस पे केवल आप ही का अधिकार हो और आप अपना उसका उसका कोई दूसरा देश उस पर उत्पादित ना कर सके, आपका पेटेंट है, आपके सारे अधिकार सुरक्षित है, उस नियमों को भी इसमें शामिल किया गया। WTO के समझौते के पालन को सुनिश्चित करने के लिए सदस्य इसके सदस्यों के मध्य उठने वाले विवादों के लिए एक स्थायी मध्य मध्यस्थ की भूमिका निभाने के लिए एक संस्था बनाई, जो एक डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी का गठन किया गया था। WTO के सदस्य एक निश्चित अंतराल पर व्यापार नीतियों की समीक्षा करेंगे और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा को मुद्रा कोष, विश्व बैंक जैसी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के सहयोग की अपेक्षा रखेगा। WTO की सर्वोच्च संस्था मंत्रिमंडलीय सम्मेलन है जिसमें सभी देशों के मंत्री सदस्य है। सितंबर 2003 में एक संपन्न कानकुन मेक्सिको में सम्मेलन इस तरह का था जो विश्व प्रसिद्ध था। इसमें बहुत सारे विशेष कुछ समझौतों पर हस्ताक्षर हुए थे, इसलिए प्रसिद्ध है। इसी तरह से एक सामान्य परिषद होगी, जनरल काउंसलिंग काउंसिल होगी, जिसमें सभी सदस्य सम्मिलित होंगे। ये परिषद मंत्री स्तरीय संस्था का कामकाज देखेगी। सामान्य परिषद के अधीन तीन और परिषदें बनाई गई है, जो प्रथम वस्तुओं के व्यापार की परिषद, दूसरी वस्तुओं के सेवाओं के व्यापार की परिषद और तीसरा व्यापार संबंधी बौद्धिक संपदा अधिकारों की परिषद। ये इस तरह का गठन किया गया था। विश्व बैंक आर्थिक सहयोग विकास संगठन ओ सी ई डी तथा गेट के अनुसार यूरुग्वे एक दक्षिण अमेरिका के देश है। गेट के आठवें एवं अंतिम दौर में किए गए समझौतों के भारत पर पड़ने वाले प्रभावों का आकलन में कहा गया कि 2005 तक बहु फाइबर समझौता खत्म होगा और वस्तुओं के विदेशी व्यापार में इतना मिलियन डॉलर की वृद्धि होगी। ये पुरानी बातें हैं सारी की सारी। विश्व व्यापार संगठन में भारत की जो भागीदारी है वो एक प्रतिशत से वर्तमान में अधिक है। तो इस तरह से पूरे विश्व देश, पूरे विश्व के सभी देशों में व्यापार के जितने भी जो आपसी क्रियाकलाप थे वो सारे के सारे इसके द्वारा संपादित होने लगे। विभिन्न नीतियाँ कानून है, विभिन्न तरह के कर है, आयात शुल्क है, निर्यात शुल्क है, उनका एक निर्धारण किया जाने लगा। और विश्व के बहुत सारे जो वस्तुएँ थी विभिन्न देशों में एक दूसरे में आयात निर्यात की जाने लगी। इसी संगठन के द्वारा ये सारा संभव हो पाया और संपूर्ण विश्व अपने आप में एक बाजार के रूप में सबके सामने आ गया।